श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GANGA में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्च 2020 में पड़ने वाली एकादशी व्रत के बारे में, कब है एकादशी मार्च माह में और साथ ही क्या है एकादशी की तिथियाँ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी तिथियों की जानकारी के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल, मिलती रहे। और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। हिंदू पंचांग की ग्यारहवीं तिथि को एकादशी कहते हैं। एकादशी संस्कृत भाषा से लिया गया शब्द है, जिसका अर्थ होता है ग्यारह। हर महीने में एकादशी दो बार आती है, एक शुक्ल पक्ष के बाद और दूसरी कृष्ण पक्ष के बाद। पूर्णिमा के बाद आने वाली एकादशी को कृष्ण पक्ष की एकादशी और अमावस्या के बाद आने वाली एकादशी को शुक्ल पक्ष की एकादशी कहते हैं। पुराणों के अनुसार एकादशी को हरिदिन और हरिवासर के नाम से भी जाना जाता है। इस व्रत को वैष्णव और गैर वैष्णव दोनों ही समुदायों द्वारा मनाया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि एकादशी व्रत हवन, यज्ञ, वैदिक कर्मकांड आदि से भी अधिक फल देता है। इस व्रत को रखने की एक मान्यता ये भी है कि इससे पूर्वज या पितरों को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। स्कंद पुराण में भी एकादशी व्रत के महत्व को बताया गया है। जो भी व्यक्ति इस व्रत को रखता है उसके लिए एकादशी के दिन गेहूं, मसाले और सब्जियां आदि का सेवन वर्जित होता है। तो चलिए जानते हैं कि मार्च माह में एकादशी की तिथियां कौन सी है। 6 मार्च 2020 दिन शुक्रवार को है आमलकी एकादशी। एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा 5 मार्च 2020 दोपहर एक बजकर अट्ठारह मिनट से और समाप्ति होगी 6 मार्च 2020 सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर। 19 मार्च 2020 दिन बृहस्पतिवार को है पाप मोचनी एकादशी। एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा 19 मार्च 2020 को सुबह चार बजकर छब्बीस मिनट पर और समाप्ति होगी 20 मार्च 2020 को सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट पर। तो ये थी जानकारी एकादशी मार्च माह में पड़ने वाली एकादशी तिथियों के बारे में। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ।